हेलो, मैं Dr. Ajay Dogra, welcome to Med Six Academy, जहाँ पर हम ये जानेंगे कि जितने भी हमारे मेडिसिनल प्लांट्स हैं वो एक्चुअल में हमारे बॉडी में receptors level तक कैसे वर्क करते हैं। लाइक मॉडर्न मेडिसिन्स, हमें पता है कि जो भी मॉडर्न मेडिसिन्स हमारी होती हैं वो receptors level तक वर्क करती हैं, बट हमें अ, जो आयुर्वेदिक मेडिसिन्स हैं या मेडिसिनल प्लांट्स हैं, यदि हम उसका भी हमें receptor level तक यदि फंक्शन हमें मालूम हो तो हम आयुर्वेदिक मेडिसिन्स को भी बहुत अच्छे तरीके से दे सकते हैं, प्लस पेशेंट्स को साइड इफेक्ट से बचा सकते हैं या मॉडर्न मेडिसिन्स के साथ जो इंटरेक्शन रहता है उससे हम पेशेंट को बता सकते हैं। ठीक है, सो आज का जो हमारा प्लांट है वो अर्जुन है। ठीक है, आज आज हम अर्जुन के बारे में जानेंगे कि अर्जुन कौन-कौन से receptor level पे बाइंड होकर हमारी बॉडी में कौन-कौन से फंक्शंस या डिसीजेस में हेल्प करता है। फाइन, तो सबसे पहले आज हम देखेंगे Arjun receptor receptor interaction and mechanism of Arjun. Fine, तो सबसे पहले हम देखते हैं एक रिसेप्टर आता है आपका बीटा वन रिसेप्टर। यूजली आपके जो बीटा रिसेप्टर्स हैं वो थ्री टाइप के होते हैं, beta one, beta two, beta three. जो बीटा वन है ये आपका हार्ट में होता है, बीटा टू आपका लंग्स में होता है। फाइन, ये बीटा रिसेप्टर्स क्या करते हैं, ये हमारे हार्ट में ये हमारे हार्ट में प्रेजेंट होते हैं और यहाँ पर एड्रेनलिन आकर बाइंड होता है। जैसे यहाँ पर एड्रेनलिन बाइंड होता है तो हमारे हार्ट की जो रेट है, हार्ट की रेट को एनहांस कर देते हैं, उसकी कॉन्ट्रैक्टिलिटी को एनहांस कर देते हैं। ठीक है, और यहाँ पर अर्जुन क्या करता है बेसिकली, ये अर्जुन इन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देता है। तो जैसे ये रिसेप्टर्स ब्लॉक होंगे तो यहाँ पर एड्रेनलिन नाम का जो हार्मोन या न्यूरोट्रांसमीटर आके बाइंड नहीं होगा और हमारी जो हार्ट रेट है, जो हाई हार्ट रेट हो जाती है समटाइम आपने देखा होगा टैकीकार्डिया हो जाता है, तो उसको रिड्यूस कर सकता है। ये क्या करता है आपका जो अर्जुन है, Arjun binds binds with beta receptors and block the beta 1 receptors, reducing the sympathetic stimulation of the heart. ये क्या करेगा अल्टीमेटली हमारे हार्ट की रेट को लोअर कर देगा और मायोकार्डियल ऑक्सीजन डिमांड को रिड्यूस कर देता है। इसलिए जो आपका अर्जुन है ये हाइपरटेंशन, एंजाइना और हार्ट फेलियर में दिया जा सकता है। हाइपरटेंशन की बात करें तो वहां पर भी आप देखोगे बीपी बढ़ा होता है तो बीपी इंक्रीज हो जाता है, हमें टैकीकार्डिया वगैरह हो जाता है और यह एंजाइना हो जाता है। एंजाइना में मायोकार्डियल ऑक्सीजन की डिमांड को यदि हम स्लो डाउन कर दें तो हो सकता है कि हमारा एंजाइना का पेन ठीक हो जाए। और कोई पेशेंट ऐसा आता है आपके पास जि-, जिसका हमेशा ही आ, आ, जो हार्ट रेट है वो हाई रहती है, 110, 190, 100 के आसपास रहती है, बीपी बड़ा होता है, तो वहां पर ये मेडिसिन आप दे सकते हो। ये क्या करेगा, आपके बीटा रिसेप्टर्स में बाइंड होकर उसको ब्लॉक कर देता है। अल्टीमेटली पेशेंट्स का जो बीपी भी ठीक होता है, मायोकार्डियल ऑक्सीजन डिमांड कम हो जाती है, उसको एंजाइना नहीं होता और हार्ट फेलियर में भी ये मेडिसिन दी जा सकती है। ठीक है, एक क्लिनिकल सिनेरियो हम देखते हैं, एक सिनेरियो देखते हैं कि 65 year old male with chronic hypertension and ischemic heart diseases. तो बेसिकली अर्जुन जो आप दे रहे हो ये एक टाइप का बीटा ब्लॉकर है। जैसे हम कहते हैं ना मॉडर्न में आप बीटा ब्लॉकर देते हो, जैसे आपने मेटोप्रोलोल दे दिया, वो भी बीटा ब्लॉकर है। तो यदि कोई आ, आपको आपको आयुर्वेदिक बीटा ब्लॉकर देना है तो वो अर्जुन है। अर्जुन क्या करेगा, ये हार्ट रेट को रिड्यूस करेगा, हमारे हार्ट की एफिशिएंसी को बढ़ाएगा विदाउट कॉजिंग एक्सेसिव ब्रेडिकार्डिया। ये एक्सेसिव ब्रेडिकार्डिया भी नहीं करता है, इसलिए ड्रग ऑफ चॉइस हो सकती है जहां पर हार्ट रेट इंक्रीज मिले आपको। ठीक है, तो पर ध्यान रखना है आपको कि पेशेंट ऑलरेडी यदि आ, बीटा ब्लॉकर ले रहा है, ऑलरेडी वो बीटा ब्लॉकर ले रहा है और आपने अर्जुन भी साथ में दे दिया, तो हो सकता है कि उसका बीपी बीपी ज्यादा डाउन हो जाए। तो आपको इतना ध्यान रखना है कि आ, डोज आपको रिड्यूस करके देनी है, या आप मॉडर्न डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हो कि डॉक्टर साहब आप अपने डोज कम कर दें, जो पेशेंट है वो आयुर्वेदिक मेडिसिन लेना चाहता है और हमारे पास भी एक ऐसा बीटा ब्लॉकर है जो सिमिलर वे में वर्क करता है जैसे आपकी बीटा ब्लॉकर्स मेडिसिन करती हैं। फाइन, एक रिसेप्टर तो मैंने आपको बता दिया एड्रीनर्जिक रिसेप्टर, ठीक है, और सेकंड आपका रिसेप्टर आता है एंजियोटेंसिन सेकंड रिसेप्टर, जिसको हम एटी वन रिसेप्टर भी कहते हैं। यूजली जो एंजियोटेंसिन है हमारे बीपी को एनहांस कर देता है, ठीक है। तो यहां पर अर्जुन क्या करता है, इन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देता है। It is the antagonist. ये एटी वन एंटागोनिस्ट मेडिसिन है हमारी अर्जुन। ये एंजियोटेंसिन सेकंड में जाकर ये ये एटी वन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से वैसोडाइलेशन हो जाता है। ये हमारे बीपी को कैसे बढ़ाता है एंजियोटेंसिन? एंजियोटेंसिन हमारे जो ब्लड वेसल्स होते हैं उनको नैरो कर देता है, अल्टीमेटली हमारा बीपी बढ़ जाता है। जो अर्जुन है, अर्जुन वर्क करता है एज अ एंटागोनिस्ट, मतलब इन ये जो रिसेप्टर्स होते हैं आपके, जो 81 रिसेप्टर्स हैं, इनको ब्लॉक कर देगा और अल्टीमेटली वहां पर वैसोडाइलेशन हो जाएगा और अल्टीमेटली जो प्रेशर है वो डिक्रीज हो जाएगा by reducing the vasoconstriction and promoting the vascular relaxation. Arjun helps manage the conditions like hypertension and heart failure. तो अब आप ध्यान रखना कि हम बोलते हैं अर्जुन बड़े हो, जिसका बीपी बढ़ा हुआ है उसको दिया जाता है, दिया जाता है यहां तक तो ठीक है, लेकिन mechanism of action क्या है ये आज आपको मैंने बता दिया कि अर्जुन क्या करता है, 81 ब्लॉकर है, ये एंजियोटेंसिन सेकेंड रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर देता है, अल्टीमेटली वैसोडाइलेशन हो जाता है। एक एक्शन आपको मैंने ये बता दिया। ऊपर वाला आपको मैंने क्या बताया था, Beta one blocker, beta blocker, specifically beta one, वहां पर वो बीटा वन को ब्लॉक करेगा, यहाँ पे एटी वन को ब्लॉक करेगा, तो दोनों ब्लॉक हो जाएंगे, ऊपर से आपकी हार्ट रेट डाउन होगी और यहाँ पर वैसोडाइलेशन हो जाएगा, तो पेशेंट का बीपी ठीक हो सकता है। यूजली हम हार्ट जो आपके हाइपरटेंसिव पेशेंट है वहां पर हम दे सकते हैं by blocking the eighty one receptors. यदि आप वहां पर एटी वन रिसेप्टर्स को ब्लॉक कर दोगे तो वहां पर पेशेंट का बीपी रिड्यूस आ जाता है। समटाइम जो हार्ट फेलियर के पेशेंट है उनमें it prevent the fluid retention, ये फ्लूइड रिटेंशन को प्रिवेंट करता है, मतलब ये हमारी बॉडी से फ्लूइड को बाहर निकाल देता है, है ना। Ultimately it antagonist the renin angiotensin system, RAAS system को ये ब्लॉक कर देता है, क्योंकि जो रास सिस्टम है अल्टीमेटली सोडियम और वाटर के एक्सक्रीशन को रोकता है, अल्टीमेटली फ्लूइड का रिटेंशन हो जाता है। तो ये क्या करता है आपका जो अर्जुन है, it it prevent the fluid retention by blocking the renin angiotensin system. Fine. इसका हम क्लिनिकल सिनेरियो देखें कि एक पेशेंट है आपका हार्ट फेलियर का विद रिड्यूस इजेक्शन फ्रैक्शन, है ना, with reduce ejection fraction on angiotensin converting enzyme inhibitor like lisinopril, है ना, लिसनी, एक मिनट रुको, लिसिनोप्रिल, एक मिनट हैंग कर रहा है, ठीक है, ओके। 58 ईयर ओल्ड फीमेल है आपका, उसको हार्ट फेलियर है विद रिड्यूस इजेक्शन फ्रैक्शन, जो यूजली एसी ही एसी एस इनहिबिटर्स आपका ले रहा है। तो अर्जुन क्या करेगा, अर्जुन में may synergize with ACE inhibitors providing additional vasodilation and blood pressure control through the inhibition of angiotensin second receptor, है ना। तो सेम आप देखोगे समटाइम जो मॉडर्न की मेडिसिन हैं ये भी आपकी 81 ब्लॉकर होती हैं, तो अर्जुन भी क्या करता है, अर्जुन भी 81 ब्लॉक कर देता है। बट आपको ध्यान रखना है कि आपने ज्यादा ही ब्लॉक कर दिया तो वहां पर ज्यादा ही वैसोडाइलेशन हो जाएगा, तो पेशेंट का बीपी फॉल हो सकता है, आपको इतना ध्यान रखना है बेसिकली, ठीक है। तो आपको मैंने आज दो चीजें बताई हैं हार्ट से रिलेटेड, कैसे अर्जुन जो है बीपी को कंट्रोल करने में हेल्प करता है at receptor level. I hope आप आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। आपको मैंने एक छोटा सा आ, मैंने कोशिश की आपको बताने की किस तरह से अर्जुन receptor level तक वर्क करता है। हम क्या करते हैं कि ऐसे ही अर्जुन को दे देते हैं बिना डोज के, कभी दे देते हैं 5 ग्राम ले लो, कभी 10 ग्राम ले लो। मॉडर्न के मॉडर्न मेडिसिन के साथ इसका कोई इंटरेक्शन नहीं है, ये बिल्कुल सेफ है। अल्टीमेटली पेशेंट का बीपी ज्यादा फॉल हो जाता है यदि वो ऑलरेडी मॉडर्न मेडिसिन ले रहा है। तो आपको वहां पर ये देखना है कि, कि आप अर्जुन को जब दें तो पेशेंट को ये ये कंडीशंस हो भी तो वो कौन सी मेडिसिन ले रहा है, और ना हो तो भी आपको देखना होगा receptors level पे। ठीक है, तो आज से हमने स्टार्ट की है मेडिसिनल प्लांट्स को receptor level तक समझने की। आप ज्यादा डिटेल में समझने के लिए जो हमारी मेड शिक्षा अकेडमी की ऐप है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी क्लासेस डेली 6:30 टू 7:30 होती है, रिकॉर्डेड और लाइव विद नोट्स। इसके काफी सारे receptors हैं जिनके बारे में हम डिटेल में अपनी जो रेगुलर क्लास है उसमें हम बात करते हैं। receptors level पे आपको सिखाते हैं कि एक्चुअल में जो प्लांट्स हैं वो receptor level पे कैसे वर्क करते हैं। फाइन, आई होप कि आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। आपके कमेंट्स, आपके फीडबैक से मुझे और बेटर वे में आपको आ, पढ़ाने के लिए एनकरेज करेंगे। Fine, thank you.